हलो दोस्तो मैं गुर्दीफ मान दीप सी कैनल आफ कुवर्टी पप में आपका स्वागत है दोस्तो आज मैं लेकर आया हूँ आपके लिए ब्यूटिफुली पपी वीडियो जो अभी 35 डेज के हो चुके हैं दोस्तो इन में दिखाता हूँ आपको मैं कौन से मेल हैं कौन से कौन सी फीमेल है तो अभी मेरे पास six puppy available है जिन में से three male puppy and three female puppy available है दिखाता हूँ feature wise आज इनको first time मैंने टेबल के उपर रखा है दिखाता हूँ मैं आज आपको कैसे table के उपर stack होते हैं क्योंकि first time आज ये टेबल के उपर बैठे हैं तो देखते हैं इनकी color marking इनके ears इनकी top line इनकी tail set जे first male puppy है इसको देखते हैं ये कैसे stack होगा very good babies very good super very good पहले देनी ये अच्छे इतनी अच्छे stack हो रहे हैं जैसे जैसे बड़े होंगे तो ये बहुत ही अच्छे से stack होना start हो जाएंगे trained हो जाएंगे पूरे beautifully very good बहुत ही छोटा है अभी तो ये तो फिर देखते हैं एक बार ये देखिए इसके back hooks इसकी top line tail set very good wife इसके ears देखिए जो पहले मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया हुआ है कि दीचे से round होने चाहिए ये बहुत ही beautiful puppy है इसकी marking इसका color काफी ज्यादा रिच्छ है बहुत ही मेरे friends बोलते हैं कि हमें अच्छी quality का और साथ में marking भी चाहिए दोस्तों मैंने पहले भी बोला है काफी वीडियो में भी आप marking के ऊपर कम ध्यान दीजिया करिए आप ब्रीड के ऊपर ब्रीड के स्टेंडर के ऊपर अच्छी ब्रीड के ऊपर ध्यान दीजिये ए एक वर फिर देखते हैं यह तो काफी बच्पन से ही मेरे को लगता है कि पहले से यह ट्रेंड है यह देखिए very good baby very good सबास good boy good boy चलो देखते हैं दूसरा पपी यह है दूसरा मेल पपी सेम मार्किंग सेम कलर सेम इर्स नीचे से राउंड जैसे जैसे बड़े होंगे वैसे वैसे इन के कान बड़े होते जाएंगे अब भी जो 35 डेस के हैं जैसे भी 45-50 डेस होंगे कि होंगे फिर एक वीडिय मालूँ हुआ है कि क्या इनमें चेंज आई है चलो इसको भी देखते हैं स्टैक करते हैं इसको भी कि अचाओ वेरी कुछ अच्छ और वेरी कुछ अच्छ अच्छ इत्वार फिर अभी अच्छा से नहीं स्टैक हो रहा है क्योंकि अभी बहुत काफी चोटा है आज मौसम भी बड़ा अच्छा है बारस हुई है हमारे यहां काफी यह देखी बहुत ही अच्छा यूटिफली यूटिफली कलर यूटिफली यह देखी वेरी गूटिफली यह दोस्तों जो इनका स्टैक होने का अंदाज और यह क्वालिटी से यह आपको मालूँ चल जाएगा क्योंकि यह इनके जीरफूल में होता है क्योंकि इनके मदर फादर काफी ज्यादा बिनर होते हैं डॉक्स हो में जाते हैं ड्रेंड होते हैं बैसे बैसे इनके पपी भी बच्वन से पॉप्पी इसमें अब भी देखते हैं फीमेल वह कैसे स्टैक होते हैं कौन-कौन सी फीमेल है जह आ चुकी है फीमेल काफी छोटी है साइज में काफी छोटी है बॉर्टी ब्यूटी ब्यूटिफुली है चलो इसको भी देखते हैं स्टैक करते हैं कि कैसे स्टैक होगी यह बैरी गुट इसकी भी कलर देखे कितना अच्छा है कितना रिच है कलर अब भी आपको यह काफी ज्यादा डार्क दिख रहे होंगे वीडियो में जैसे जैसे चेंज होंगे यह पड़े होते जाएंगे व वेरी गुज जैसे जैसे आप इनको ट्रेन करते जाओगे यह बैसे ही ट्रेन होते जाएंगी क्योंकि काफी अच्छी ब्रीड है दोस्तों यह एक बार फिर देखते हैं वेरी ब्यूटी से यह देखें बैक होक्स देखें इसलिए डॉप लाइन इयर्स मजल बहुत ही सौट मजल है उतना अच्छा हैड हैड की टाइप देखें यह देखें ऐसे हैड होना जाहिए इनका क्योंकि अच्छी ब्रीड के पपी ही दोस्तों हमेशा आपको परचेज करना चाहिए अच्छी लाइन से अच्छे कैनल से यह देखें बहुत ही ब्यूटीफली है यह चलो देखें नेक्स्ट पपी यह है जो तीन पपी रह चुके थे उस लीटर में से इनकी मार्किंग सेम है उन तीनों की सेम मार्किंग की ध्यान से देखिए आप सेम कलर सेम मार्किंग चलो इनको भी देखते हैं स्टैक करते हैं इनको भी जे आ चका है नेक्स्ट उसी लीटर का सेम पपी इसको भी देखते हैं स्टैक करते हैं इसको भी कैसे स्टैक होता है इसके भी एर्स देखें दोस्तों बढ़े ही प्यूटिफुली बहुत ही याँ वेरी गुट वेरी सबाश गुट वेवी गुट वेवी गुट वेवी गुट वेरी गुट अभी बहुत ही छोटे हैं वेरी उसका टेल सट देखिए वयरी गुट वेरी गुट वेरी गुट वेरी गुट क्यूटिफुली वपपी क्यूंकि इनकी मदर फदर बहुत अच्छी लाइन के हैं काफी ज्यादा बिनर हैं डॉक्सो में जाते हैं वो पार्टी श्प्ट के लिए वैसे यह पपी वैसे ही रैडी होंगे टॉक्सों के लिए जाने के लिए ब्यूटिफली पपी बहुती अच्छी लाइन के पपी हैं ये दोस्तो पेरी गूट अच्छी बहुती सहोगाrastथ होती आच्छी अच्छी जो बहुती आच्छी पाक हुआ हुआ जो उर भो उरी आच्ची एूप झाल, झाल, झाल.